क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपने neem khali जो है अपने गमलों में, अपने गमलों की मिट्टी के अंदर डाली है और neem khali डालने के बाद दूसरे दिन या दो दिन छोड़ करके उसके अंदर fungus लग गई, सफ़ेद सफ़ेद fungus उसमें नज़र आने लगी? तो अगर आपके साथ ऐसा हुआ है तो ये वीडियो बिल्कुल आप ही के लिए। नमस्कार, मेरा नाम है Aditya Gilke and I am the owner of this Amazon Park Nursery और पिछले एक साल में मैंने हज़ारों लोगों की मदद करी है उनके प्लांट की केयर करने में इस यूट्यूब चैनल की मदद से। तो पहली चीज़ आपने करनी है, अगर आपके इसमें fungus ऑलरेडी लग चुकी है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले उस fungus वाले एरिया को पूरा निकाल करके फेंक देना है, आपको उसमें नहीं रखना है वो चीज़। अब आपने क्या करना है, अभी उसको अच्छे से आपने क्लीन किया, एक लेयर मिट्टी की डालनी है उसके ऊपर, थोड़ा सा गुड़ाई करनी है और गुड़ाई करने के बाद अब आपने neem khali डालनी है। और neem khali डालने के बाद इस बात का ध्यान रखना है कि टॉप लेयर हमेशा सॉइल की होना चाहिए। अभी आपने क्या गलती करी थी, टॉप लेयर आपने neem khali की रख दी थी, जिस कारण से वो एयर से रिएक्ट करी और एयर से रिएक्शन के बाद उसके अंदर fungus लग गई। टॉप लेयर हमेशा मिट्टी की होनी चाहिए, जब भी आप neem khali डालें टॉप लेयर हमेशा मिट्टी की होनी चाहिए। तो अभी तो आप गड़बड़ कर चुके हैं, इसीलिए आप ये वीडियो देख रहे हैं। तो आपने अभी ये प्रोसेस फॉलो करनी है कि सबसे पहले fungus वाला पोर्शन निकाल देना है और उसके बाद जो है चीज़ को फॉलो करनी है जो मैंने अभी आपको बताई है। So I hope it is useful. If you found this video useful then hit the like button and subscribe our channel. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दोबारा से, तब तक के लिए गुड बाय।